I am back with my new video और ये जो मेरा नया वीडियो है वो ट्रेजर ट्रोव की बुक का है, जो कि क्लास नाइन्थ और टेंथ में चलती है आईसीएसई बोर्ड में। और आज जो मेरा टॉपिक है या कह लीजिए टाइटल है स्टोरी पोएम का, वो है Abou Ben Adhem, ठीक है? और इसको लिखे हैं लाइन हंट ने, इनके द्वारा ये लिखी गई, इनके राइट पोएट के जो जो है वो इनका यही नाम है। और इस पूरी पोएम में जो बताया गया उसका सिर्फ एक मोटिव है कि we have to love the creature which is created by God, then God will automatically love us. That means कि ज़रूरी नहीं होता है कि हम सिर्फ अपना प्यार, अपना हर कुछ गॉड को दिखाएं। आ, मतलब कि कुछ भी कर रहे हो गॉड के लिए करो, कुछ भी कर रहे हो उनके लिए सोचो। दैट डजेंट मीन ना, हमें कुछ भी करना है, आप गॉड को प्रार्थना करते हैं, उनका रिस्पेक्ट करते हैं, दैट्स ग्रेटफुल। बट अगर आपको सब कुछ अच्छे से चाहिए, चीज़ें अगर आपको चाहिए कि हम तो गॉड से प्यार करते हैं नो डाउट, बट अगर आपको चाहिए कि गॉड भी हमसे प्यार करे तो आपको उनके बनाए हुए क्रिएचर से प्यार करना पड़ेगा। जो कीड़े हैं, मकोड़े हैं, या जो भी चीज़ें हैं, जो इंसान हैं, जानवर हैं, पेड़ पौधे हैं, जो भी चीज़ें गॉड के द्वारा रचित की गई हैं, उनको भी प्यार करना पड़ेगा। क्योंकि जब आप उनको अपना प्यार दिखाएंगे, वो भी निस्वार्थ भाव से, ये नहीं कि गॉड प्यार करेंगे इसलिए, निस्वार्थ भाव से अगर आप उनकी केयर करेंगे, उनके लिए सब कुछ करना शुरू करेंगे, उनकी देखभाल करेंगे, और उनके, क्योंकि हर इंसान के अंदर, हर क्रिएचर के अंदर एक भगवान बसते हैं, सारे भगवान हर क्रिएचर के अंदर बसते हैं। तो अगर आप क्रिएचर को पूजेंगे, उनकी देखभाल करेंगे, दया भाव रखेंगे अपने अंदर, तो ये जाहिर सी बात है कि गॉड जो है हमें ऑटोमेटिकली प्यार करना शुरू कर देंगे। और यही पूरी की पूरी जो पोएम है उसमें हमारा मेन थीम है पोएम का। मैंने आपको मेन थीम बता दिया, अब हम पोएम पे लाइन बाय लाइन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले है इस पोएम का जो फर्स्ट लाइन है वो है Abou Ben Adhem may his scribe increased. जो अब्दू बैन एडम है वो सो रहे होते हैं एक दिन रात को आराम से अपने बिस्तर पे। उनका क्या होता है, वो awoke one night from a deep dream of peace. वो झटके से उठ जाते हैं, उनको एक बहुत ही डीप सा सपना देख रहे होते हैं, पीस का, शांति भरा सपना देख रहे हैं। कोई ऐसा सपना नहीं देख रहे हैं जिसमें उनको लड़ाई झगड़ा या डर भय लग रहा है, बहुत शांति का सपना देख रहे होते हैं। और वो उठते हैं एंड सॉ, और देखते क्या है, within the moonlight in his room, उनके रूम में एक मून लाइट आ रही है, मतलब एक अलग सा प्रकाश आ रहा है। नॉर्मली जब इंसान सोता है तो उसके लाइट्स ऑफ है, सब कुछ ऑफ है, बट वो उनकी विंडोज से वो देख रहे होते हैं कि एक मून लाइट ऐसे करके आ रही होती है, making it rich and like a lily in a bloom, और जैसे लगता है कि लिली खिल गया हो, मतलब बहुत ही अजीब सा या कह लीजिए बहुत ही सुंदर एकदम चमकती हुई एक मून लाइट उनके रूम में आ रही थी, जैसे कि कोई गॉड का फरिश्ता उतर के नीचे आ रहा हो। हम जानते हैं ना अप्सराएं होती हैं, देवदूत होती हैं, फरिश्ते होते हैं, वैसे जैसे लगता है कि कोई एक फरिश्ता एंजल गॉड का एक एंजल ऐसे करके उतर के आ रहा और वो ऐसे करके मून लाइट आ रही थी। An angel writing in a book of gold और सच है, एक एंजल आया जो कि एक बुक ऑफ गोल्ड में कुछ लिख रहा होता है, ठीक है। Exceeding peace had made Ben Adhem bold और जो इतनी शांति थी, इतना ज़्यादा पॉजिटिविटी आ रही थी, वो बैन एडम को बोल्ड बनाती है पूछने, मतलब जैसे होता है ना किसी को देख लेते थोड़ा सा डर लगता है, नर्वसनेस लगती है, बट दैट टाइम उनको नहीं लग रही होती है, वो बोल्ड होते हैं थोड़े। And to the presence in the his room he said, और जब वो उस एंजल की प्रेजेंस को देखते हैं अपने रूम में तो वो बोलते हैं व्हाट राइटेस्ट थाउ, तुम इसमें क्या लिख रहे हो, आप इसमें क्या लिख रहे हो। The vision raised his head, और जैसे ही वो ऐसा बोलते हैं तो वो लिखते लिखते ऐसे उसकी तरफ देखते हैं, ठीक है। जैसे कोई कुछ पूछता है तो इंसान कुछ लिख रहा है, कॉन्सेंट्रेटेड है, बट अगर कोई कुछ पूछेगा तो वो क्या करेगा, ऐसे करके उसकी तरफ से सर रेज करेगा, वैसे वो करता है। And with a look made of sweet accord, और वो एकदम स्वीट सा क्यूट सा, मतलब एकदम शांति पीस बना के उनको एकदम प्यार से देखता है और उसको आंसर देता है। क्या आंसर देता है ये इंपॉर्टेंट है। The name of those those who love the Lord, वो उन लोगों के नेम लिख रहा होता है जो कि गॉड को प्यार कर रहे होते हैं, ठीक है। एंजल उन लोगों के नाम लिख रहा होता है जो कि किसको प्यार कर रहे होते हैं, लॉर्ड को, गॉड को प्यार कर रहे होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, एंड इज माइन वन, वो अब तो पूछते हैं उनसे क्या इसमें मेरा भी एक नाम है, क्योंकि वो भी गॉड से बहुत प्यार कर रहे होते हैं, तो वो उनसे पूछते हैं क्या मेरा भी इसमें नाम है, तो वो बोलता है नो नैट नहीं है। रिप्लाइड द एंजल, वो एंजल उनको रिप्लाई कर देता है। अब्दू स्पोक मोर रो, थोड़ा सा अब्दू जैसे होता है ना कि मैं भी प्यार करता हूँ, मेरा नाम क्यों नहीं है, थोड़ा सा उनको डिसअपॉइंट लगता है, थोड़ा सा वो लो फील कर लेने लगते हैं, बट फिर भी चीयरफुली वो पूछते हैं, बोलते हैं उनसे आई प्रे दी, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, मैं आपसे प्रे करता हूँ, देन तब write me as the one that loves his fellow man, तब मेरा नाम आप उन लोगों में लिख दीजिए, उन लोगों की लिस्ट में लिख दीजिए जो कि गॉड के बनाए क्रिएचर से, जो उन गॉड को जो फॉलो कर रहे होते हैं, उनमें मेरा नाम ऐड कर दीजिए, उनमें मेरा नाम आप ऐड कर दीजिए, वो ऐसा उनको कहता है। तो वो जो एंजल है वो राइट कर देता है और वहाँ से चला जाता है। मतलब किस लोगों में उनका नाम नोट हो गया, उन लोगों में जो कि गॉड के बनाए हुए क्रिएचर से प्यार कर रहे होते हैं। The next night it came again with a great wakening night, और अगली रात वो एंजल फिर से वापस आता है जो कि इतनी चमकदार रोशनी के साथ आता है कि अब्दू फिर से उठ जाते हैं। अब तो एंड शोड द नेम और फिर क्या करता है वो उनको, उनका नेम दिखाता है। Who love of God has blessed उन लोगों के लिस्ट में जिन पे कृपा हुई है किसकी? गॉड की। जिनको गॉड ने ब्लेसिंग्स दी है। उन लोगों के लिस्ट में अब किसका नाम हो चुका था हमारे? अब्दू का नाम, अब्दू बैन एडम का नाम हो गया था। And Lol Ben Adhem Leigh last all the rest और उसके बाद उनका नाम किस लोगों के लिस्ट में लिखा रह गया? उन लोगों की जो कि गॉड के बनाए हुए क्रिएचर से प्यार करते हैं, ना कि वो सिर्फ और सिर्फ गॉड के लिए करते हैं, बाकी उनको किसी क्रिएचर से कोई मतलब नहीं रहता है, सिर्फ अपनी सेल्फिशनेस के बारे में सोचते हैं। उन लोगों में उसका नाम नहीं था। उनका नाम किस लोगों में था? जो कि उनके फेलो मैन से, जो गॉड जिनको प्यार करते हैं, गॉड जिनकी क्रिएचर्स की हैं, जैसे हमारे प्लांट है, एनिमल्स हैं, जो भी हमारे छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं और जो भी हमारी प्रकृति है, वो सब कुछ गॉड ने क्रिएट की। और जो इंसान उन सब चीज़ों से प्यार करता है उससे गॉड प्यार करते हैं। और उन लोगों के लिस्ट में अब्दू का नाम आया। तो हमें इस पूरी की पूरी पोएम से सिर्फ एक लेसन मिलता है, सिर्फ और सिर्फ एक लेसन, कि हमको सबसे प्यार करना है। सिर्फ गॉड को प्यार दिखा के हम अपना प्यार शो नहीं कर सकते। अगर हमें चाहिए कि वापस से हमें प्यार मिले, गॉड से भी हमें प्यार मिले, उनकी ब्लेसिंग मिले, देन हमें उन सब इंसान से, वो सब क्रिएचर से प्यार करना पड़ेगा, वो भी निस्वार्थ भाव से, जिनको गॉड ने बनाया है, बिना किसी छल कपट के, बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, बिना किसी को अपना एहसान दिखाए। हमें सबकी हेल्प, सबकी मदद और सब कुछ करना होगा। तो इस स्टोरी में सिर्फ इतना ही था, पूरी पोएम में, सॉरी स्टोरी बोल दिया मैंने, इस पोएम में सिर्फ इतना ही था। और ये पोएम जो है वो बहुत ही मोटिवेटेड है, मतलब जो टेंथ के और नाइन्थ के बच्चे हैं उनके लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही, बट ये पोएम हर उस इंसान के लिए इम्पॉर्टेंट है जो गलत राह में चल चुका है, क्योंकि ये पोएम एकदम राइट वे शो करती है लाइफ को। तो अभी फ़िलहाल में मेरी 882 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं और मुझे अब वन के कंप्लीट करने में, वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने में 118 या 19 सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है। तो जैसे ही वो कंप्लीट हो जाता है, आप लोग तो मेरी हेल्प कर ही रहे हो, जैसे ही वो कंप्लीट हो जाता है आई विल मेक श्योर जैसे ही वन के कंप्लीट हो मैं लाइव आऊँ और लाइव इंट्रैक्शन करूँ आप लोगों से कुछ टाइम के लिए। सो कीप गोइंग गाइज। अगर आपको मेरी ये पोएम अच्छी लगती है, इसका एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा, then please like, subscribe and share it. और हाँ, सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना सब लोग, ठीक है, अदरवाइज़ आपको नोटिफिकेशन ही नहीं मिलेगी। और रेगुलर वीडियोस तो अब आ ही रही है, तो और तो कुछ कहना नहीं है। थैंक यू सो मच। और हाँ, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना है आप लोगों ने। और वन के होगा, आई विल बी लाइव, मैं ज़रूर लाइव हूँ। Thank you.